पच्छी बंगाल की जलपाई गोडी से दिल को दहला देने वाली एक घटना सामने आई है यहां एक अभागी बेटे को अपनी मा के शफ को अपने कंदों पर ढोनी के लिए मजबूर होना पड़ा वा करीब पचास किलो मीचर तक अपने मा के शफ को कंदे पर उठा लेकर गया दरसल एमबुलिस चालक तहे सिल्क से करीब तीन गुनी रखम की मांग कर रहा था जल्पाई गोडी जीला केके सुपर इस्पेशलिस हस्पताल से सुभा करीब सारे दस बजे मा के गुजर जाने से दुख से जूज रहा बेटा एमबुलिस चालक से ठीक ठाक पैसा लेने की बात ही कर रहा था मगर उस से तीन गुना जादा किराया मांगा जा रहा था जिसे देने में वो शक्षम नहीं था लहाज़ अपने पिता के साथ वो पैदल ही पच्छिम बंगाल की जल्पाई गोडी में कांती गौँ के लिए निकल पड़ा दोनों ने अपने कंदों पर महिला को उठा रखा था कंदे पर मां की लाश उठाए बेटा करीब 50 किलो मीटर तक चल रहा था पीछे 70 साल के एक बुड़े ने उस शरीर को कंदे दे रखा है रास्ते के लोग देख रहे हैं और कुछ तो अपनी मुबाइल पर तस्वीरे खीच रहे हैं शफ को ले जाते समय वो थोड़ा हाप रहे हैं शफ को कभी सड़क पर रखते हैं थोड़ा सुस्ताते हैं और फिछ चल पड़ते हैं मित्रिक महिला के बेटे जै क्रिशने दीवान ने बताया है कि जब मैं अपनी माँ को हस्पतार लेकर आया था तो एम्बुलेंस ने लगभग 900 रुपे लिया था मगर इस बार एम्बुलेंस चालक ने 3000 शफ को ले जाने के लिए मुझे बताया माय ने उसे कहा के थोड़े ही पैसे ही ले लू मगर वो नहीं माना सरकारी सुविदाओं द्वारक कोई शफ वाहन उपलव नहीं है मैं बेबस था और मुझे अपनी मा के शफ को कंदे में उठाना पड़ा इस घटन से हस्पतार प्रशाषन पर सवाल उठाया जा रहा है आईए देखतें इस वीडियो के माध्धम से कलकत्त के मेर फिराध हकीम का इस बारे में क्या कहना है को अधेखतें आगओ ब singular चाहें आपतें मैं वस्कितस रा खागा शांगाँ अध्य Mom एक अधे मस्त करना चाहें इस वा सेों से कंदो से कंद हैं ्ड़ियो इस वा से उस से वा स्य वाहर माना आसद्ध divorce कि अधार कोरे निया जब बारी पुरिश्थिती हाई गेसे हैं अमा तो पाशा नाई अमा तो पाशा नाई अमा तो फिरी नी बेना मोलेन ने उधार के जए हाँ उधर के पोलसीलाम तो प्णाराम्थ एक अमा तो पुति आना जूज्टी आना स्कमा यह नोशोटा आ आंठी व्डराणा जूतिनुन आव लिव्ड़़ें वराट कोरे नाई कि नाम केंठ है ऐघ करिकन नी नहीं है करीवां नी हे अपना की नाम अमाल नम्लां पुसर्दवार्ट वार्ट अमाल बारी क्रांती क्रांती नो पॉटना